आज हम सतत पोषणीय विकास किसे कहते हैं इसे समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, सतत का मीन्स क्या होता है? सतत का मीन्स होता है यानी कि मतलब होता है निरंतर। पोषणी का मतलब क्या होता है? पोषण करना। और विकास तो आप समझते ही हैं कि प्रोग्रेस, तरक्की को कहते हैं विकास करना। तो ध्यान से समझिए, एक तरह की ये विकास की प्रक्रिया है। क्या है? विकास की प्रक्रिया। देखिए, कोई भी प्रश्न आप याद करें तो उसके लिए जो हिंट रहती है, हिंट यानी कि वहाँ प्रश्न का आंसर आपको जिन जिन बिंदुओं के द्वारा याद रहेगा वहाँ बिंदुओं को आप अच्छे से बारीकी से समझिएगा। तो इसमें देखिए, यहाँ क्या है, एक तरह की विकास की प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, ध्यान समझिएगा ये हिंट आप, पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाना है, नहीं पहुंचाना। ध्यान से, विकास तो करेंगे पर ऐसा विकास करेंगे कि जिसमें पर्यावरण को नुकसान नहीं होगा, पहली हिंट है, ठीक है। तथा साथ ही साथ जो आने वाली पीढ़ी है, फ्यूचर, ठीक है, आने वाली पीढ़ियों की ज़रूरतों को भी पूरा किया जा सके। मतलब विकास तो हम करेंगे पर इस तरह का करना है कि आने वाली पीढ़ियों की ज़रूरत भी उसके कारण पूरी हो जाए। ऐसा नहीं कि हमने हमारा काम कर लिया और आने वाली पीढ़ियों को उसका कोई लाभ नहीं होगा। तो यहाँ पर दूसरी हिंट बनेगी आपकी, आने वाली आने वाली पीढ़ियों की ज़रूरतों को भी पूरा किया जा सके। यानी कि विकास की ऐसी प्रक्रिया जिसमें क्या हो, पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचे, यानी पर्यावरण को कोई नुकसान ना हो, तथा साथ ही साथ आने वाली पीढ़ी की जरूरत को भी पूरा किया जा सके, ऐसे विकास को ही हम सतत पोषणीय विकास के नाम से जानते हैं। ध्यान से समझिए, फिर से समझिए, कोई जल्दबाजी नहीं है, आपको भी आराम से सीखना है, अच्छे से सीखना है तो धैर्यवान बनना पड़ेगा, धैर्य रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आधी मिनट देखा, तीस सेकंड चालीस सेकंड देखा, फिर स्किप कर दिया, अपने को बस सिर्फ नोट्स से मतलब है। तो देखिए, नोट्स चाहिए तो सिंपल सी बात है, डायरेक्ट ही जाइए, कोई भी वीडियो निकाल लीजिएगा मेरा और लास्ट में जाकर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। पर जिन जो बच्चे वास्तव में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए मैं ध्यान से और अच्छे से बारीकी से समझाता हूँ, ताकि आपको नाइन्टी परसेंट यहीं पर याद हो जाए और टेन परसेंट आप जब नोट्स लिखे तब याद हो जाए, फिनिश, खत्म, ठीक है। तो सतत पोषणीय विकास किन्हें कहा? विकास की ऐसी प्रक्रिया, विकास की ऐसी प्रक्रिया जिसमें पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचे, विकास की ऐसी प्रक्रिया जिसमें पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचे तथा साथ ही साथ आने वाली पीढ़ियों, आने वाली पीढ़ियों की ज़रूरतों को भी पूरा किया जा सके, ऐसे विकास को हम सतत पोषणीय विकास कहते हैं। तो अब यहाँ पर आपको एक स्क्रीनशॉट नज़र आ रहा होगा, बढ़िया से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये इस प्रश्न का आंसर बढ़िया से कंप्लीट करिएगा, बड़ा ही महत्वपूर्ण है, दो नंबर में हर वर्ष पूछा भी जाता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक आप इसे अच्छे से कंप्लीट कर लीजिएगा, और यदि पिछले वीडियो नहीं देखे तो आप प्ले लिस्ट में जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं।